आगे आ जाओ। अब बेसिकली शुद्ध पदार्थ की बात करें बाबू तो शुद्ध पदार्थ को बांटा गया है तत्व और यौगिक में। शुद्ध पदार्थ को तत्व और यौगिक में बांटा गया। अब बोलोगे ये कैसा क्लासिफिकेशन है? पहले हमने रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर पदार्थ को दो भागों में बांटा है। कौन कौन सा? एक शुद्ध पदार्थ और दूसरा अशुद्ध पदार्थ। शुद्ध पदार्थ वे पदार्थ है जो एक ही प्रकार के कणों से मिलकर के बने होते हैं, और अशुद्ध पदार्थ वे पदार्थ है जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों से मिलकर के बने होते हैं। हमने उदाहरण बताया, सोडियम क्लोराइड शुद्ध पदार्थ है, जल शुद्ध पदार्थ है, ठीक है, अमोनिया शुद्ध पदार्थ है, चीनी शुद्ध पदार्थ है, लोहा, सोना, चांदी शुद्ध पदार्थ है, ठीक है। अशुद्ध पदार्थ कोई भी ले लो, दूध अशुद्ध पदार्थ है। दूध अशुद्ध पदार्थ क्यों है? क्योंकि दूध के अंदर ना अगर हम बात करेंगे ना, देखो गौर से, देखो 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 देखो, दूध के अंदर ना देखो कैल्शियम होता है, फैट होता है, पानी होता है। तो ये कैल्शियम, फैट, पानी तीन अलग अलग पदार्थ मिलकर के ना दूध बन रहा है, और तीन अलग अलग ये शुद्ध पदार्थ हैं। तो तीन शुद्ध पदार्थों से मिलकर के वैसे तीन हमने तीन बताया, और भी शुद्ध पदार्थ दूध के अंदर में हो सकते हैं, प्रॉपरली हमने तीन बताया। तो इसलिए दूध क्या हमारा शुद्ध पदार्थ है, क्योंकि हमने कहा कि शुद्ध पदार्थ ये तुम्हारा जो है मिश्रण या अशुद्ध पदार्थ जो है वो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों से मिलकर के बने होते हैं। क्लियर है बात? आगे बढ़ते जाए, चलो जी बहुत बढ़िया। तो शुद्ध पदार्थ को बांटा गया है दो भाग में, पहला तत्व अब और दूसरा यौगिक। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन तुम्हारे दिमाग में हो सकता है यहाँ पर, अगर हम इसके डेफिनेशन की बात करें। वो तत्व क्या होता है ना, वो एक ही परमाणुओं से बना होता है या एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना होता है, और यौगिक जो है एक से अधिक प्रकार के परमाणुओं से बना होता है। हमने क्या कहा, तत्व में तुमको एक ही प्रकार का परमाणु दिखेगा और यौगिक में एक से अधिक प्रकार का परमाणु तुमको दिखेगा। जैसे सपोज हम उदाहरण लेंगे ना, उदाहरण के में तो अपना कोई काम होता नहीं। जैसे सोडियम में सिर्फ सोडियम का परमाणु होगा, हमने कहा सोडियम में सिर्फ सोडियम का परमाणु होगा, आयरन में सिर्फ आयरन का परमाणु होगा, कैल्शियम में सिर्फ कैल्शियम का परमाणु होगा, ठीक है, मैग्नीशियम में सिर्फ मैग्नीशियम का परमाणु होगा। ये सारे के सारे तत्व है, सारे के सारे क्या है, तत्व है। तो तत्व वैसा शुद्ध पदार्थ है जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना होता है, उसको हम लोग तत्व कहते हैं, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, तत्व कहते हैं। चलो जी आगे बढ़े, आगे बढ़ जाते हैं। यहां पर बात करते हैं यौगिक के बारे में। तो यौगिक के उदाहरण की बात करें तो हम बहुत सारा उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि जैसे कि जैसे कि हो गया बाबू नमक, नमक हो गया है ना, इसका सूत्र हो जाता है एन ए सी एल।
उसके बाद पानी हो गया, इसका सूत्र हो जाता है एच टू ओ। इसके बाद क्या हो गया, उसके बाद बोल दो बोल दो बोल दो, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया सी ओ टू, ये भी यौगिक है। एन एच थ्री अमोनिया, ये भी यौगिक है। तो जो सूत्र हम इसलिए लिख रहे हैं ना कि सूत्र से हमको पता चल रहा है कि इसमें किस किन किन तत्वों का परमाणु है। देखो क्लोरीन जो है ना वो शुद्ध पदार्थ हो जाएगा क्योंकि क्लोरीन में एक ही प्रकार का परमाणु होगा। बट अगर हम देखते हैं ना NaCl, इसमें सोडियम भी है क्लोरीन भी है, मतलब यह यौगिक है और यह <coughs> शुद्ध पदार्थ, शुद्ध पदार्थों से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। देन पानी की देखते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन है, दो शुद्ध पदार्थों से मिलकर के बना है। कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर के बना है, और अमोनिया जो है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से मिलकर के बना हुआ है। तो यहाँ से तुमको समझ में आता है कि शुद्ध पदार्थ क्या होता है। शुद्ध पदार्थ तत्व और यौगिक में बटे होते हैं, दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। तत्व क्या होता है और यौगिक। तत्व एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर के बना होता है जैसा कि तुमको दिख रहा है, और यौगिक अलग-अलग प्रकार के परमाणुओं से मिलकर के बना होता है। क्लियर है बात? तो आगे बढ़ा जाए।